आवजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकोनमिक फोरम में आपसे वर्चुल रूप से जुढने का मोका मिला। इसी महिने लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्ष पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइलस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्टिय सहयोग का एक प्रमोख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूँ और उन्हें बधाई भी देता हूँ। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उच समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विबिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेश्टनल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्नाइद वाल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश में। कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटीक विशों पर रुष के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावना है। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमर्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्टी के लिए एक महत्वपूर भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टैलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेशनलिजम से रश्यन फारिस्ट में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमने हमें विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती हैं। यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूट ग्रेंड, फर्टिलाइजर और फ्यूल की कमी ही विकासिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रून प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्यात समंदित हाल की सहमति का स्वागत भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पुतिम का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोर्म को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फोर्म में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुपकामनाई देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।